तो हेलो गाइस, तो आपका स्वागत है Mentor Kartik में, जैसे कि हम geography ge का semester 3 का पहला topic हिमालय का संरचना है और हिमालय के कितने भागों में बांटा गया है, इस topic में हम बात करेंगे। चलिए हम इस topic को आगे बढ़ाते गाइस। हिमालय को मुख्यतः पांच भागों में बांटा गया है, ठीक है। ट्रांस हिमालय, आंतरिक हिमालय जिसे वृहद हिमालय कहा जाता है, और तीसरा है लघु हिमालय जिसे मध्य हिमालय भी कहा जाता है, चौथा है शिवालिक या फिर बाह्य हिमालय, और लास्ट में है उत्तरी पूर्वी हिमालय। देखिए ये किस आधार पर कहा जाता है, ये उत्तरी, उत्तरी पर्वतीय प्रदेशों के आधार पर, ठीक है, उत्तरी पर्वतीय प्रदेशों के आधार पर पांच भागों में बांटा गया है, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं, पांच भागों में बांटा गया है हिमालय के। देखिए इसमें क्या है, उत्तर दक्षिण के अतिरिक्त हिमालय का नदी घाटियों की सीमाओं के आधार पर, नदी घाटियों की सीमाओं के आधार पर प्रादेशिक विभाजन किया गया है, ठीक है। किसका आधार पर, नदी की, याद रखिएगा नदी घाटियों के आधार पर भी इसे बांटा गया है। आगे हम मैप के द्वारा हम आपको समझा देंगे किस प्रकार नदी घाटियों के द्वारा इसे विभाजन किया गया है, ठीक है। प्रादेशिक विभाजन का संकल्पना कौन किया था, सिडनी बुराड। अब क्वेश्चन पूछ सकता है कि प्रादेशिक विभाजन का संकल्पना सिडनी मतलब कि कौन किया था, सिडनी बुराड ने किया था, ठीक। तो ये कितने भागों में मतलब विभाजित किया था प्रादेशिक विभाजन का, चलिए हम उसे बात करते हैं। देखिए पहला है पंजाब हिमालय, जो सिंधु सतलज नदी के बीच, ठीक है। कौन, कौन सा नदी, अब क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि पंजाब हिमालय किस किस नदी के बीच है, सिंधु और सतलज नदी के बीच। जो लंबाई कितनी है, 560 किलोमीटर, ठीक है। इसमें कौन सा कौन सा श्रेणी आया, आता है, काराकोरम, लद्दाख, पीर पंजाल, जास्कर, धोलावीरा पर्वत श्रेणी। आगे देखिए कुमाऊं पर्वत, तो कुमाऊं पर्वत देखिए कौन कौन नदी, सतलज काली नदी के बीच, ठीक है। सतलज नदी की याद रखिएगा बीच, ठीक है, कि कुमाऊं हिमालय किसके किसके बीच, सतलज और काली नदी के बीच। लंबाई कितना है, 320 किलोमीटर। इसके कुछ चोटी देख लीजिए, नंदा देवी हुआ, नंदा देवी इस पर्वत श्रीलंका का सबसे ऊंची चोटी है। क्वेश्चन पूछ सकता है कि कुमाऊं हिमालय की सबसे पर्वत, सबसे ऊंची पर्वत श्रृंखला कौन सा है, तो नंदा देवी है, ठीक है। ठीक है, नेपाल हिमालय, नेपाल हिमालय हिमालय कौन कौन सा नदी के बीच है, काली और तीस्ता नदी। कितनी कि, कितने मतलब किलोमीटर, देखिए 800 किलोमीटर। माउंट एवरेस्ट, कंचनजंगा, धोलावीरा, देखिए मकालू पर्वत, हिमालय के सबसे बड़ा बड़ा जितने भी पर्वत श्रेणी है सब नेपाल हिमालय में, ठीक है, नेपाल हिमालय में। आप आपको क्वेश्चन चार को देख सकते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा हिमालय में ई माउंट एवरेस्ट है, तो आपको ऑप्शन रहेगा कुमाऊं, हिंदी, नेपाल हिमालय, असम हिमालय। तो राइट आंसर क्या होगा, नेपाल हिमालय।
देखिए हमारा आखिरी देखिए प्रादेशिक विभाजन के आधार पर आखिरी जो हिमालय है वो असम हिमालय है, ठीक है, पूर्वी तरफ, ईस्ट तरफ, जो कौन सा कौन सा नदी के बीच, तीस्ता, दिहांग, ब्रह्मपुत्र नदी के बीच 750 किलोमीटर। इसमें देखिए कौन कौन से, कांगड़ी, नामचा, बारवा, कुला, नाग पहाड़ी के क्षेत्र, ठीक है। अब चलिए इसे हम मैप के द्वारा समझते हैं। देखिए पंजाब, पंजाब हिमालय था सिंधु और सतलज नदी के बीच, कुमायूं हिमालय हिमालय था सतलज एवं काली नदी के बीच, नेपाल हिमालय था काली एवं तीस्ता के नदी के बीच, असम हिमालय था तीस्ता और ब्रह्मपुत्र नदी, ठीक है। यहाँ मैप के आधार पर देख सकते हैं इस पूरा क्षेत्र को पंजाब हिमालय, इस पूरा क्षेत्र को कुमाऊं हिमालय, इस पूरा क्षेत्र को नेपाली हिमालय और इस पूरा क्षेत्र को असम हिमालय, ठीक है। इस तरह आप मैप के द्वारा भी इसको समझ सकते हैं, बहुत आसान भाषा।